Hi, welcome to the part third of chapter number 9, class 9 के साइंस का chapter number 9 force and laws of motion का पार्ट थर्ड होने वाला है ये, और ये इस चैप्टर का आखिरी पार्ट होने वाला है क्योंकि हम इसमें थर्ड लॉ ऑफ मोशन पढ़ने वाले हैं। ठीक है, ये न्यूटन का आखिरी लॉ है। The first two laws of motion tells us how an applied force changes the motion and provide us with a method of determining the force. क्या कह रहा है? कह रहा है कि भाई जो हमारा न्यूटन का पहला और सेकंड लॉ ऑफ मोशन था उसमें हमने क्या पढ़ा? हमने फर्स्ट लॉ ऑफ मोशन में पढ़ा कि अगर हम किसी चीज पर ताकत लगाते हैं, फोर्स अप्लाई करते हैं, तो होगा क्या, उस ऑब्जेक्ट का जो स्टेट है वो बदल जाएगा। अगर वो ऑब्जेक्ट मोशन में है तो वो और तेज से चलने लगेगा, वो ऑब्जेक्ट अगर रेस्ट में है तो वो मोशन में आ जाएगा। मतलब हम ताकत लगाकर किसी ऑब्जेक्ट के मोशन को या तो उसकी स्पीड को बढ़ा सकते हैं या घटा सकते हैं या उसे रोक सकते हैं। ठीक है, अच्छा, हमने सेकंड लॉ ऑफ मोशन में क्या पढ़ा? हमने मेथड सीखा कि भाई किस तरीके से हम फोर्स कैलकुलेट कर सकते हैं। हमने फॉर्मूला निकाला था सेकंड लॉ ऑफ मोशन में मास इंटू एक्सेलरेशन का, तो इस फॉर्मूले का यूज करके हम ये पता लगा सकते हैं कि हम कितनी ताकत लगा रहे हैं। The third law of motion states that when one object exerts a force on another object, the second object instantaneously exerts a force back on the first. अब देखो क्या कह रहा है, कह रहा है कि भाई जो हमारा थर्ड लॉ ऑफ मोशन है वो हमसे ये कहता है कि अगर हम किसी एक ऑब्जेक्ट पर ताकत लगा रहे हैं तो वो ऑब्जेक्ट हम पर भी उतनी ही ताकत लगाता है। चलो इस चीज को मैं तुम्हें दिखाता हूं एक जीआईएफ से। आप देख रहे हो न्यूटन साहब इस चेयर पर बैठ रहे हैं। न्यूटन साहब ने एक्शन दिया, चेयर ने रिएक्शन दिया। अगर चेयर रिएक्शन नहीं दिया होता तो चेयर गिर जाती। चेयर ने अगर अपोजिट फोर्स ना लगाया होता तो ये चेयर ऐसे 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 ऐसे, ऐसे हिल के क्या हो जाती, गिर जाती मेरे भाई। तो हम चेयर पर कैसे बैठ पाते हैं? यही थर्ड लॉ ऑफ मोशन की वजह से। ठीक है, हम चेयर पर फोर्स लगा रहे हैं और चेयर भी हम पर उतना ही फोर्स लगा रहा है जिसकी वजह से हम चेयर पर आसानी से बैठ सकते हैं। अगर चेयर हम पर फोर्स ना लगा रहा होता ना, तो जैसे ही हम चेयर पर बैठते चेयर तुरंत टूट जाती या गिर जाती। ठीक है, तो थर्ड लॉ ऑफ मोशन हमें क्या बताता है, ये एग्जैक्टली याद रखना कि अगर हम किसी एक ऑब्जेक्ट पर फोर्स एग्जर्ट करते हैं तो वो ऑब्जेक्ट भी हम पर उतनी ही फोर्स वापस लगाएगा। ठीक है, these two forces are always equal in magnitude but opposite in direction. अच्छा, ये जो न्यूटन सर बैठकर जो फोर्स लगा रहे हैं और ये चेयर जो न्यूटन के ऊपर फोर्स लगा रहा है, ये दोनों फोर्स का जो मैग्नीट्यूड होता है ये इक्वल होता है, मतलब दोनों फोर्सेस बराबर होते हैं but opposite in direction. But फर्क क्या होता है, न्यूटन जी नीचे बैठ रहे हैं तो ये फोर्स लगा रहे हैं नीचे, लेकिन चेयर क्या फोर्स लगा रहा है? ऊपर। मतलब क्या है? मतलब ये है कि जो एक्शन एंड रिएक्शन वाला फोर्स होता है वो होता तो इक्वल है, मतलब जितना न्यूटन साहब फोर्स लगाएँगे उतना ही चेयर न्यूटन पर फोर्स लगाएगा, लेकिन फर्क क्या होता है कि ये फोर्सेस अपोजिट डायरेक्शन में लगाई जाती है, ठीक है। ये नीचे लगा रहे हैं और चेयर ऊपर हमारा फोर्स लगा रहा है, ठीक है। These forces act on different objects and never on the same object. वही कहा गया है कि भाई ये जो एक्शन एंड रिएक्शन वाला फोर्स है ना, ये दो अलग-अलग ऑब्जेक्ट्स पर काम करती है। चेयर एक अलग ऑब्जेक्ट हो गया और ये इंसान एक अलग ऑब्जेक्ट हो गया, तो दो अलग-अलग ऑब्जेक्ट है तभी हमारा एक्शन एंड रिएक्शन वाला जो फोर्स है वो काम करेगा, ठीक है। In the game of football sometimes we while looking at the football and trying to kick it with a greater force collide with a player of the opposite team. अच्छा, एक चीज हमने फुटबॉल खेलते टाइम बहुत कॉमन चीज हम देखते होंगे, हम क्या देखते हैं जब कभी भी हम फुटबॉल खेल रहे होते हैं ना, तो जब भी आप, अ, फुटबॉल को मारने के चक्कर में कभी-कभी किसी दूसरे प्लेयर से हम, हम क्या कर जाते हैं, कोलाइड कर जाते हैं, भिड़ जाते हैं, जिससे होता क्या है, इससे होता यह है कि बोथ फील हर्ट, हम दोनों को चोट लगती है। क्यों? क्योंकि भाई each applies a force to the other, क्योंकि एक प्लेयर वो भी फोर्स अप्लाई कर रहा है, दूसरा प्लेयर ये भी फोर्स अप्लाई कर रहा है, दोनों आपस में क्या हो गए, कोलाइड कर गए। तो भाई जितनी चोट इसको लगेगी उतनी ही चोट इसको लगेगी, क्योंकि ये दोनों इक्वल फोर्स अप्लाई कर रहे हैं। इन अदर वर्ड्स, इसको हम किसी दूसरे वर्ड में भी कह सकते हैं, अगर आपको अच्छे से समझना है तो हम इसे ऐसे कह सकते हैं कि there is a pair of forces and not just one force. हमेशा जब कभी भी जहाँ भी हम फोर्स लगाते हैं हमेशा दो फोर्सेस जरूर होते हैं, कभी भी सिंगल फोर्स नहीं होता है। आप देखो यहाँ पर ये चेयर पे बैठ के एक फोर्स लगा रहे हैं, चेयर इन पर फोर्स लगा रहा है, ये पेयर ऑफ फोर्सेस हो गए, ठीक है। हो रहा है कि नहीं? फिर से देखो, न्यूटन चेयर पर बैठ रहे हैं, चेयर न्यूटन पर फोर्स लगा रहा है, दो फोर्सेस हो गए। यहाँ देखो ये इस पर फोर्स लगा रहा है, ये प्लेयर इस पर फोर्स लगा रहा है, यहाँ भी पेयर ऑफ फोर्सेस हो गए। तो जहाँ भी हम अगर फोर्स लगाएँगे तो फोर्स हमेशा पेयर में होता है। हम जितनी फोर्स किसी चीज पर लगा रहे हैं वो भी चीज हमारे ऊपर उतनी ही फोर्स लगाएगी। The two opposing forces are also known as action and reaction forces. और इस तरीके के फोर्सेस को हम क्या कहते हैं, एक्शन एंड रिएक्शन फोर्सेस। क्यों कहते हैं? क्योंकि हम किसी चीज पर फोर्स लगाते हैं और वो भी रिएक्ट करता है, इसलिए एक्शन और रिएक्शन फोर्सेस इसको हम कहते हैं। Now let us consider two spring balances connected together as shown in figure 9.2। आप 9.2 फिगर देख पा रहे हो। इस फिगर में क्या है, दो स्प्रिंग बैलेंस है, ए और बी, ये दोनों स्प्रिंग बैलेंस है और इनको कैसे कनेक्ट किया गया है आप देख सकते हो। Fixed end of balance B is attached with a rigid support like a wall. ये जो हमारा ये थोड़ा उल्टा हो गया, इसको हम बी मान लेते हैं और इसको हम क्या मान लेते हैं, ए मान लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखो क्या किया गया है, यहाँ पर जो बी वाला है इसको, ये जो स्प्रिंग बैलेंस है इसको हमने किसी दीवार से क्या करके रखा है, फिक्स करके रखा है, ठीक है। और ए, ए वाला जो स्प्रिंग बैलेंस है इसको हम हाथ से खींच रहे हैं। When a force is applied through the free end of the spring balance A, it is observed that both the spring balances show the same reading on their scales. आपको पता है कि हम स्प्रिंग बैलेंस का यूज क्यों करते हैं, हम फोर्स को नापने के लिए करते हैं, ठीक है। तो जब हम इसको स्प्रिंग बैलेंस को इस तरफ खींचेंगे ना, तो हम देखेंगे कि भाई जो स्प्रिंग बैलेंस में फोर्स दिखा रहा है दोनों इक्वल फोर्स दिखा रहा है, मतलब हम ताकत तो लगा रहे हैं इस पे, ठीक है, लेकिन जितना फोर्स इस पे दिखा रहा है स्प्रिंग बैलेंस में उतना फोर्स इस पर भी दिखा रहा है। इससे हमें क्या पता चलता है, it means that the force exerted by spring balance A on balance B is equal but opposite in direction to the force exerted by balance B on balance A. क्या कह रहा है, कह रहा है कि भाई, अ, जब हम इसको खींच रहे हैं, स्प्रिंग बैलेंस ए को जब हम अपनी तरफ खींच रहे हैं, तो हम देख रहे हैं कि दोनों स्प्रिंग बैलेंसेस में सेम फोर्स दिखा रहा है, ठीक है। ये फोर्स तो सेम होगा लेकिन अपोजिट डायरेक्शन में होगा, मतलब हम फोर्स लगा रहे हैं इस तरफ और ये वाला फोर्स लग रहा है इस तरफ, तो ये दोनों फोर्सेस अपोजिट डायरेक्शन में होंगी। जितना हम ए को खींचेंगे, जितना हम ए पर फोर्स लगाएँगे, उतना ही फोर्स ए इस बी पर लगाएगा, ठीक है। तो समझ में आ रहा है, यहाँ पर भी हमारा एक्शन एंड रिएक्शन वाला फोर्स देखने को मिल सकता है। Any of these two forces can be called action and the other as reaction. हम इस फोर्स को एक्शन कह सकते हैं और इस फोर्स की वजह से जो इस पर फोर्स लग रहा है, इस वाले स्प्रिंग बैलेंस पर, इसको हम रिएक्शन कह सकते हैं, ठीक है। तो force of action and reaction समझ गए। This gives us an alternative statement of the third law of motion. और ये स्प्रिंग बैलेंस के एक्टिविटी से हम थर्ड लॉ ऑफ मोशन का एक और डेफिनेशन कह लें या स्टेटमेंट कह लें, वो हम निकाल सकते हैं। क्या कि to every action there is an equal and opposite reaction, मतलब हमारे हर कर्मों का हमें उतना ही बराबर फल मिलता है, ठीक है। मतलब हम जिस चीज पर एक्शन लगा रहे हैं वो भी चीज हमारे ऊपर एक्शन लगा रही है, उतना ही फोर्स हम पर वो लगा रही है, ठीक है। However it must be remembered that the action and reaction always act on the two different objects simultaneously. हमें एक बात का ध्यान रखना बहुत जरूरी है कि ये जो एक्शन एंड रिएक्शन का फोर्सेस है ना, वो दो अलग-अलग ऑब्जेक्ट्स पर काम करती है। कभी भी एक्शन एंड रिएक्शन एक ऑब्जेक्ट पर काम नहीं करेगी। समझ में आया? दो अलग-अलग ऑब्जेक्ट, मतलब एक तो हमारा हाथ हो गया और ये दूसरा ये स्प्रिंग बैलेंस हो गया, पहला और दूसरा, ये दो अलग-अलग ऑब्जेक्ट्स थे। इस वाले एग्जाम्पल में भी हमने देखा एक और चेयर दूसरा, इस वाले एग्जाम्पल में भी हमने देखा दो प्लेयर थे, एक और दूसरा, मतलब दो चीजें जरूर चाहिए तभी ये एक्शन एंड रिएक्शन वाला फोर्स हम पर लगेगा। एक्शन एंड रिएक्शन बहुत सिंपल है, आप बस इतना जान के चलो कि भाई हम किसी चीज पर भी ताकत लगाते हैं, आप दीवार पर मुक्के से मार रहे हो, दीवार भी हम पर उतना ही ताकत लगा रहा है जितना हम लगा रहे हैं। Hey dear learners, आप सभी ने कभी ना कभी लैपटॉप या फोन में गेम तो खेला ही होगा, लेकिन क्या आपने कभी कॉम्पिटेटिव गेम फील्ड बैटल देखा है? ये एक ऐसा बैटल फील्ड होता है जहां पर हजारों लर्नर्स आपके साथ कंपीट कर रहे होंगे एक करोड़ स्कॉलरशिप के लिए और मेरिट सर्टिफिकेट के लिए। भाई ये सब पॉसिबल है, ये सब पॉसिबल है अनअकैडमी के कॉम्बैट में। अनअकैडमी कॉम्बैट है क्या भाई? यहां पर ना अनअकैडमी कॉम्बैट में आपको इंडिया के टॉप एजुकेटर्स क्वेश्चन फ्रेम करके देते हैं, हिंदी इंग्लिश दोनों लैंग्वेजेस में। भाई आपका जो लाइव लीडर बोर्ड होता है वो जनरेट होता रहता है, हर क्वेश्चन के बाद आपका लीडर बोर्ड जनरेट होगा, जिससे आपको पता चलेगा कि आप कौन से नंबर पर हो अभी। इसके अलावा पर्सनलाइज स्कोर रेटिंग से आप अपने परफॉर्मेंस को इंप्रूव कर सकते हो, इवैल्यूएट कर सकते हो। और सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट कि भाई आपके पास चांस है जो टॉप परफॉर्मर्स होंगे वो मेरिट सर्टिफिकेट जीत सकते हैं और एक करोड़ तक का स्कॉलरशिप जीत सकते हैं। बेसिकली अनअकैडमी कॉम्बैट है क्या? ये एक तरीके का फ्री लाइव टेस्ट है जहां पर क्लास सिक्स टू क्लास ट्वेल्थ के बच्चे पार्टिसिपेट कर सकते हैं। हर संडे अनअकैडमी के ऐप या वेबसाइट से आप इस टेस्ट को दे सकते हो। वैसे इस टेस्ट में थर्टी क्वेश्चंस होंगे, पैंतालीस से साठ मिनट का आपका टाइम होगा। हर संडे क्लास सिक्स टू एट्थ वालों के बच्चों के लिए बारह बजे, हर संडे बारह बजे दोपहर को, क्लास नाइन्थ एंड टेंथ वालों के लिए ग्यारह बजे एंड इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ वालों के लिए एक बजे ये लाइव टेस्ट कंडक्ट होगा। सो, किस चीज का वेट कर रहे हो यार? डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगी अपने अपने क्लास की। मेरे कोड को यूज करो, पी आर ई एम, ये मेरा कोड है, आप इस कोड को यूज करके फ्री में इस टेस्ट को दे सकते हो। इवन अनअकैडमी से किसी भी तरीके की परचेसिंग करनी हो टेन परसेंट डिस्काउंट में, तो आप हमारे इस कोड को यूज कर सकते हो। गो फॉर इट. ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। Suppose you are standing at rest and intend to start walking on the road. मान लो कि तुम कहीं खड़े हो और तुम चलना चाहते हो। यू मस्ट एसिलरेट. भाई तुम्हें चलने के लिए तुम्हें अपनी स्पीड बढ़ानी होगी, तभी तो तुम आगे बढ़ोगे, तभी तो तुम चलोगे। And this requires a force in accordance with the second law of motion. और आपको पता है कि अगर हमें किसी चीज की स्पीड बढ़ानी है, किसी चीज को एसिलरेट करना है, तो हमें फोर्स लगानी पड़ेगी, बिल्कुल लगानी पड़ेगी। अच्छा, जो हम फोर्स लगाएंगे आगे चलने के लिए वो कौन सा फोर्स होगा? Which is this force? किस तरीके का फोर्स होगा? Is it the muscular effort you exert on the road? क्या तुम अपने मस्कुलर ताकत को इस रोड पर लगा रहे हो, इस वजह से ये हम चल पा रहे हैं? मस्कुलर फोर्स हम रोड पर नहीं लगाते। मस्कुलर फोर्स किसे कहते हैं? जिसको, जिस पर हम अपने हाथों से काम करें। ठीक है, तो मस्कुलर फोर्स हम रोड पर नहीं लगा रहे, नहीं ये गलत बात है, हम मस्कुलर फोर्स नहीं लगा रहे हैं। ठीक है, is it in the direction we intend to move? क्या जो फोर्स हम लगा रहे हैं, क्या हम उसी डायरेक्शन में लगा रहे हैं जिस डायरेक्शन में हमें मूव करना है? नहीं। You push the road below backwards, the road exerts an equal and opposite force on your feet to make you move forward. हम अगर चलते हैं ना तो चलने में हम क्या करते हैं, आप देखो, फिर से देखो, मैं आपको दिखा देता हूं। जब ये इंसान चल रहा है ना तो ये इंसान क्या कर रहा है, ये फोर्स लगा रहा है रोड पर, और रोड भी उतना ही फोर्स लगा रहा है इसके पैरों पर, जिसकी वजह से ये इंसान आसानी से चल पा रहा है। ठीक है, अगर ये जमीन जो है, जो ग्राउंड है, अगर इस इंसान के पैरों पर फोर्स नहीं लगाती तो ये इंसान चल नहीं पाता, बल्कि स्लिप कर जाता, फिसल जाता। ठीक है, it is important to note that even though the action and reaction forces are always equal in magnitude. एक चीज और आप ध्यान रखना कि हमें तो पता है कि भाई हम जितनी फोर्स किसी चीज पर लगाते हैं उतनी ही फोर्स वो चीज हमें लगाती है, हम पर लगाती है। मतलब एक्शन एंड रिएक्शन जो फोर्सेस होते हैं इनका मैग्नीट्यूड तो सेम होता है, लेकिन फिर भी these forces may not produce acceleration of equal magnitude. मतलब भाई ताकत हम जितना रोड पर लगा रहे हैं, रोड भी उतनी ताकत हमारे पैरों पर लगा रहा है, इसके बावजूद हम इन दोनों के एक्सेलरेशन को सेम नहीं कह सकते हैं। क्यों? क्योंकि भाई दोनों का मास अलग-अलग है। कह क्या रहा है, थोड़ा सा ध्यान से समझो इसको। कह रहा है कि भाई these forces may not produce acceleration of equal magnitude. मतलब कह रहा है कि भाई एक तो हमारा ऑब्जेक्ट हो गया रोड और दूसरा ऑब्जेक्ट हो गया ये इंसान। अब इंसान रोड पर प्रेशर लगा रहा है, रोड इंसान पर प्रेशर लगा रही है, इक्वल फोर्स लगा रहे हैं, फिर भी इन दोनों का जो एक्सेलरेशन होगा वो इक्वल नहीं होगा। ऐसा क्यों है? क्योंकि एक्सेलरेशन का फॉर्मूला होता है कि जितना हम फोर्स लगाते हैं उसको हम डिवाइड करते हैं मास से, लेकिन इन दोनों का मास क्या है, डिफरेंट है। भाई रोड का जो वजन है वो बहुत ज्यादा होगा, इंसान का वजन कम होगा, है कि नहीं? तो मास अलग-अलग होने की वजह से एक्सेलरेशन सेम नहीं होता है, केवल फोर्स इक्वल लगती है लेकिन एक्सेलरेशन अलग-अलग होती है। ठीक है, आई होप आपको समझ में आ गया होगा। अच्छा, एक और एग्जांपल लेते हैं। When a gun is fired, आपने कभी गोली चलाते हुए किसी इंसान को देखा होगा, it exerts a forward force on the bullet. जब भी हम गन चलाते हैं तो ये गन क्या करती है, बुलेट पर फॉरवर्ड फोर्स लगाती है, बुलेट को आगे जाने के लिए क्या करती है, फोर्स करती है, प्रेशर लगाती है। This results in the recoil of the gun. Since the gun has a much greater mass, recoil का मतलब क्या होता है, ये जो गन पीछे जा रही है इसको हम रिकॉइल कहते हैं। तो कह रहा है कि भाई जब हम कभी भी गन से बुलेट को फायर करते हैं ना, तो हम बुलेट को आगे भेजना चाहते हैं। हमने बुलेट पर फोर्स लगाया, बुलेट ने भी इस गन पर उतना ही फोर्स लगाया। लेकिन अब तुम सोच रहे होगे कि भैया बुलेट तो बहुत दूर जाती है, गन क्यों नहीं जाती दूर? बताता हूं। Since the gun has much greater mass than the bullet, the acceleration of gun is much less than the acceleration of bullet. यहां पर फर्क पड़ता है मास का। जो गोली होती है वो बहुत कम वजन की होती है, लेकिन वहीं पर बंदूक, उसका जो वजन है वो क्या होता है, वो ज्यादा होता है। ठीक है, अब ज्यादा वजन है इसलिए इसका जो एक्सेलरेशन होता है वो कम होता है, ये थोड़ा कम पीछे जाता है, लेकिन बुलेट हल्की होती है, उसका एक्सेलरेशन बहुत ज्यादा होता है, इसलिए वो बहुत तेजी से गन से निकलती है। ठीक है, the third law of motion can also be illustrated when a sailor jumps out of a rowing boat. As the sailor jumps forward, the force on the boat moves it backward. कह रहा है कि भाई हमारा थर्ड लॉ ऑफ मोशन एक जगह और हमें देखने को मिलता है। ये सेलर, ये नाविक है, ये नाविक जब अपने नाव को चलाकर आता है तो वो बांधता है कहीं, बांधने के बाद जब वो नाव से उतरता है ना, तो इसका जो पैर है ये नाव पर फोर्स लगाती है, नाव इस पर फोर्स लगाती है, नाव इस पर फोर्स लगाती है, जिसकी वजह से ये इंसान बाहर आ जाता है, और ये इंसान नाव पर फोर्स लगाता है जिससे नाव थोड़ी दूर चली जाती है, यहाँ से तैरकर थोड़ी दूर चली जाती है। तो यहाँ पर भी हमें थर्ड लॉ ऑफ मोशन देखने को मिलता है। तो this is all about the theory part of third law of motion. अब हम अपने नेक्स्ट टॉपिक पर चलते हैं, conservation of momentum. So last topic of this chapter, conservation of momentum. Conservation of momentum Newton के थर्ड लॉ ऑफ मोशन पर काम करता है। न्यूटन का जो थर्ड लॉ ऑफ मोशन है, क्या है ये third law of motion? Every action has its equal and opposite reaction. ठीक है, मतलब हम जितनी ताकत किसी चीज पर लगाते हैं वो चीज भी हम पर उतनी ही ताकत लगाता है। ये थर्ड लॉ ऑफ मोशन है। थर्ड लॉ ऑफ मोशन पर ही काम करता है कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम। कंजर्वेशन का मतलब क्या होता है? जितनी मोमेंटम है उतनी बरकरार रहे, बिल्कुल भी मोमेंटम ज्यादा ना हो और न ही मोमेंटम कम हो, इसको हम कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम कहते हैं। ठीक है, अच्छा मतलब इसको थोड़ा डिटेल में समझते हैं। According to the law of conservation of linear momentum, the total momentum in a system remains the same if no forces acting on the system. एक एग्जांपल देखो, दो बॉल है, ठीक है, ये दो बॉल है। अब भाई इस बॉल का भी कोई मोमेंटम होता है। मोमेंटम हम कैसे निकालते हैं? मोमेंटम का फॉर्मूला क्या होता है? मास इनटू एसेलरेशन। तो इसका, इस बॉल का अगर हमें मास और सॉरी मास इनटू वेलोसिटी होता है मोमेंटम का फॉर्मूला। ठीक है, अगर इस बॉल का हमें वजन पता है, वेलोसिटी पता है, तो हम इस बॉल का भी मोमेंटम निकाल सकते हैं और इस बॉल का मोमेंटम निकाल सकते हैं। कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम क्या कहता है? कहता है कि भाई ये दोनों बॉल टकराने से पहले इन दोनों का जितना मोमेंटम होगा, टकराने के बाद उतना ही मोमेंटम होगा, ना मोमेंटम ज्यादा होगा ना मोमेंटम कम होगा। यहां पर देखो, ध्यान से देखो, ये जो फर्स्ट बॉल है इसका मोमेंटम है m मल्टीप्लाइड बाई v, और सेकंड बॉल रुका हुआ है, इसका लिए, इसके लिए इसका मोमेंटम जीरो है। जब ये दोनों बॉल टकरा जाते हैं तो पहली बॉल तो रुक जाती है टकराने के बाद, इसका मोमेंटम हो जाता है जीरो, और सेकंड बॉल का मोमेंटम मास इनटू वेलोसिटी हो जाता है। मतलब क्या है? मतलब टकराने से पहले जितना मोमेंटम था, पहले बॉल में मोमेंटम था, अब ये मोमेंटम दूसरे बॉल में हो गया है, लेकिन एक जीरो है अभी भी, एक जीरो यहाँ पर भी है, एक जीरो यहाँ पर भी है, एक मास इंटू वेलोसिटी यहाँ भी है, एक मास इंटू वेलोसिटी यहाँ पे भी है। मतलब टकराने से पहले जो मोमेंटम होता है, टकराने के बाद भी वही मोमेंटम है। This is the conservation of मोमेंटम। इसी को हम कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम कहते हैं। इसको हम डिटेल में एनसीईआरटी में पढ़ सकते थे, बट बहुत ज्यादा कंफ्यूजिंग होने की वजह से हमने एनसीईआरटी लैंग्वेज का यूज नहीं किया है। होप आपको कॉन्सेप्ट समझ में आया होगा कि कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम क्या होता है। कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम देखो, the collision transfer momentum from the first ball to the second ball. अच्छा, कभी भी ट्रक होती है, अ, ट्रक होती है और ये ट्रक अगर किसी कार से जाकर भिड़ जाती है ना, तो भिड़ने से पहले इन दोनों का जितना मोमेंटम होगा, कोलाइड करने के बाद भी इन दोनों का मोमेंटम उतना ही होगा। ठीक है, समझ गए कि नहीं? तो ये है हमारा conservation of momentum. Hope you have loved this chapter. This is all about this chapter. इसके आगे के जितने भी न्यूमेरिकल्स हैं थर्ड लॉ ऑफ मोशन के, ये आप एनसीईआरटी से ट्राई कर सकते हो खुद। मिलते हैं एक और धमाकेदार वीडियो के साथ, तब तक सत श्री अकाल और जय हिंद।